Hello friends, welcome to my channel DIESELWORKS. जैसा कि आप देख पा रहे हैं, गाड़ी है bolero pickup B S six. Fault code आप इसमें देख पा रहे हैं, लैम्डा सेंसर का आ रहा है, वाटर इन फ्यूल का आ रहा है। तो आज हम रास्ते पे चेक करने आए गाड़ी। गाड़ी जो है लोड गाड़ी है और गाड़ी में दिक्कत ये हो रही है कि गाड़ी का एक्सीलेटर पेडल काम नहीं कर रहा, गाड़ी रेस नहीं हो रही है, जिसके कारण गाड़ी सही से नहीं चल पा रही। तो चलिए चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है और इसमें हमें क्या प्रॉब्लम मिली हम उसको आपको बताते हैं। तो हमारा इसमें एम डी वन का ए सी एम लगा हुआ है। हम करते हैं रीड फॉल्ट कोड। ये हमारा स्कैनिंग हो रहा है। ये आप देख सकते हो सबसे ऊपर वाटर इन फ्यूल का फॉल्ट कोड आ रहा है, दूसरा हमारा लैम्डा सेंसर का है डाउनस्ट्रीम, और तीसरा फॉल्ट कोड है फ्यूल टेम्परेचर सेंसर का। तो सबसे पहले वाटर इन फ्यूल की वजह से आपका एक्सेलेरेटर पेडल जो है वो काम नहीं कर रहा और गाड़ी में पिकअप नहीं होने का कारण है आपका लैम्डा सेंसर। लैम्डा सेंसर का जो कोड है डाउनस्ट्रीम वाला, उसका जो फॉल्ट कोड है वो हिल्ड में चला गया, उसका कपलर लूज था जिसको हमने सही कर दिया। बाकी जो वाटर इन फ्यूल का फॉल्ट आ रहा था जिसकी वजह से गाड़ी रेस नहीं हो रही, जैसे कि आप देख पा रहे हो इसकी जो वायरिंग है ये डैमेज है, बॉडी से टच होके इसका जो वायर है आपस में कट गया है और दो तार जो है आपस में सट गया है, जिसके कारण वाटर इन फ्यूल का इंडिकेटर आ रहा है गाड़ी में और एक्सीलेटर जो है वो काम नहीं कर रहा है, जिस वजह से गाड़ी जो है वो रेस नहीं हो रही। तो डाउनस्ट्रीम लैम्डा सेंसर का भी प्रॉब्लम मैंने आपको बता दिया कि उसका कपलर लूज था। बाकी वाटर एंड फ्यूल का आप जैसे कि वीडियो पे देख पा रहे हो प्रॉब्लम जो है वायरिंग में मिली। इसको सही करने से गाड़ी जो है हमारी ऑलरेडी सही हो चुकी है। तो thank you दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपकी गाड़ी में ऐसा कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो फिर आप हमारे शॉप पे आके भी चेक करा सकते हैं। हमारा जो शॉप का एड्रेस है वो दुमका में पड़ता है और शॉप का जो नाम है वो झारखंड डीजल है। तो thank you दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए।